राजस्थान के उदयपुर में जिस तरह टेलर कन्हैया लाल की निर्मम हत्या कर दी गई, उसके बाद से ही देश का माहौल गर्मा गया है। उसी को लेकर सभी सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता किए गए हैं ताकि माहौल बिगड़ ना जाए। रेवाड़ी के मुस्लिम समाज द्वारा टेलर कन्हैया लाल को श्रद्धांजलि भेंट की गई। जामा मस्जिद के इमाम रमजान खान ने कहा है कि समाज की एकता और अखंडता को बिगाड़ने का किसी को अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि जो भी अपराधी है उसे कानून हाथ में लेने का अधिकार नहीं है और ऐसे दरिंदों को फांसी की सज़ा होनी चाहिए। मुस्लिम समाज के लोगों ने आज कन्हैया लाल के चित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित किए और उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं जो देश में जातिवाद का जहर फैलाकर उसकी अखंडता को तोड़ना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि यह किसी भी सूरत में होने नहीं दिया जाएगा। ऐसे दरिंदों को कड़ी से कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा है कि कानून के प्रावधान में जो सबसे बड़ी सजा हो वह कन्हैया लाल के आरोपियों मुजरिमों को मिले और उनके समाज की तरफ से केंद्र व राजस्थान सरकार से मांग की है कि कन्हैया लाल के हत्यारों को फांसी की सज़ा दी जाए ताकि देश का माहौल बिगड़ने की कोई भी जरूरत न आए। श्रद्धांजलि देने वालों में मुस्लिम समाज की ओर से मौलवी रमजान, हाफिज मोहम्मद अता, मौलाना मोहम्मद उम्र, हाफिज मोहम्मद इत्यादि मुस्लिम समाज के लोग मौजूद रहे।
क्या नाम है आपका?
कमरुद्दीन।
क्या कहेंगे अभी?
मैं ये कहूँगा जी कि ऐसे आदमी जो आदमी नाजायज़ किसी आदमी के साथ में बर्ताव करे या किसी के दुश्मन तरह से आदमी को मारे काटे तो ये बहुत गलत बात है। और मैं अपने मुसलमानों की तरफ से इस बात को कहता हूँ कि ऐसे आदमी के लिए बहुत ज़्यादा जुल्म और किया जाना चाहिए और इसको फांसी होनी चाहिए।
आपका
मेरा नाम मौलवी मोहम्मद रमज़ान ख़ान है।
क्या कहेंगे?
मैं यहाँ मस्जिद में एक इमाम हूँ, सबसे पुराना इमाम हूँ मैं यहाँ।
तो अभी श्रद्धांजलि दी है, क्या कहेंगे आप?
मैं इस वाक़े की भरपूर निंदा और मज़म्मत करता हूँ और मैं ऐसे शैतान लोगों के लिए अपने समाज की तरफ से फांसी की मांग करता हूँ, जो समाज को बांटने, समाज समाज में घृणा फैलाते हैं, समाज के अंदर नफ़रत फैलाते हैं, ऐसे लोगों को फांसी से कम की सज़ा ना हो। मैं अपने समाज की तरफ से ये मांग करता हूँ कि इन शैतानों को फांसी की सज़ा हो।
सर क्या कहेंगे?
जो उदयपुर में एक निहत्थे टेलर के ऊपर जो हमला हुआ है, उसकी जितनी निंदा की जाए वो बहुत कम है। मैं रेवाड़ी के तमाम मुसलमानों की तरफ से इस कातलाना हमले की निंदा करता हूँ ऐसे सांपों का मुंह कुचल देना चाहिए जिनकी वजह से समाज और भाईचारा ख़राब होता है। जिस बात को लेकर इन्होंने उसका कत्ल किया है, हज़रत मोहम्मद साहब खुद दुश्मन को माफ़ करने वाले थे। कुरान में, इस्लाम में इस किस्म की कोई इजाज़त नहीं है किसी को भी जो इस तरीके से किसी निहत्थे आदमी का कत्ल करे। हम सब इसकी मजम्मत करते हैं और राजस्थान सरकार से, केंद्र सरकार से मांग करते हैं कि ऐसे इंसान को फांसी की सज़ा हो। यही हमारी गुजारिश है। जय हिंद, जय भारत।
मेरा नाम मोहम्मद मुअज़्ज़म है, मैं इमाम हूँ यहाँ रेवाड़ी में। और जो ये उदयपुर में घटना हुई है, इसकी हम कड़ी निंदा करते हैं और हम अपील करते हैं केंद्र सरकार से और राजस्थान सरकार से, और इनको फांसी की सज़ा होनी चाहिए और आपस में भाईचारा बना रहे, इस वजह से ऐसे शैतानों को फांसी की सज़ा होनी चाहिए।